हेलो एक्वेशन से एक क्वेशन जरूर आता ही आता है इस definition से आपको शायद समझ ना आया हो तो हम example लेके देखते है 2x प्लस 4 ये क्या है ये एक expression है तो equation क्या होता है equation तब बन्द है जो हम दो quantities को equate करते है यहाँ पर आप देख रहो ना equal to का sign मतलब हम इन दोनों quantities को equate कर रहे है इसलिए ये क्या है ये एक equation है अब हम समझते है linear equation in one variable and two variable so linear equation in one variable एक equation जब इस form में होती है ax plus b equals to zero तब हम उसे बोलते है linear equation in one variable ऐसा क्यों यहाँ पर a और b क्या है वो तो constants है और x क्या है variable यहाँ पर हमें x ही दिख रहा है y,z ऐसा कुछ नहीं है सिर्फ x है इसलिए ये one variable है अब linear equation in two variable इसकी equation की form क्यों होती है ax plus by plus c यहाँ पर आप देख सकते हो दो variable है x और y इसलिए ये linear equation in two variable है यहाँ पर x और y क्या है वेरिबल्स इंट्रोडक्शन तो हमने देख लिया अब हम देखते हैं इसके questions sum of two numbers is 35 and their difference is 13 find the numbers तो यह बोल रहे है कि दो numbers है उनका sum मतलब अगर हम उनका add करेंगे तो वो 35 है और उनका difference मतलब अगर हम उनका subtract करेंगे तो 13 तो वो number क्या है सो हमें number नहीं पता तो हम assume करते हैं कि वो number क्या है x and y दो number है अगर हम उनका add करेंगे तो 35 है और subtract करेंगे तो 13 अब हम इन दोनों equation को add कर लेते हैं so x plus x 2x हो गया plus y minus y तो cut हो जाएगा और इन दोनों को add करके 48 तो 2x equals to 48 अगर हम 2 को 48 से divide करेंगे तो यहां पे हमारा x क्या आगया 24 अब क्या करेंगे हमें अपनी x की value पता चल गई अब हमें y की value भी तो find करने हैं तो हम यह first वाली जो equation है यहां पे x की जगह हम 24 लिखतेंगे 24 प्लस y equals to 35 यहां से हमारी y की value आगई 11 तो हमारे जो दो numbers है 24 और 11 I hope आपको यह question clear हो गया इसके बाद हम एक और question देखते हैं 2 tables and 3 chairs together cost 2,000 whereas 3 tables and 2 chairs together cost 2,500 मतलब हमने 2 table खरी दी और 3 chairs खरी दी वो 2,000 की मिली हमें फिर हमने 3 tables और 2 chairs खरी दी वो हमें 2,500 की मिली तो question है कि अगर हम 1 table of 5 chairs खरी देंगे तो हमें कितने की पड़ेगी तो सबसे पहले तो हमें यह जानना ज़रूरी है कि 1 table और 1 chair की cost कितनी होगी तो सबसे पहले हम assume कर लेते हैं जैसे हमने पहले वाले question में assume किया था कि table की cost है वो x है और chair की y है तो 2 tables मतलब 2x plus 3 chairs मतलब 3y equals to 2,000 and 3 tables 3x plus 2 chairs plus 2y equals to 2,500 अब हम इन दोनों equations को solve करेंगे, so solve करने के लिए हम पहली वाली equation को multiply करेंगे 3 से और दूसरी वाली को 2 से, जब हम इसे 3 से multiply करेंगे तो हो जाएगा 6x plus 9y equals to 6,000 and second को 2 से करेंगे तो 6x plus 4y equals to 5,000 so जब हम simplify करते हैं, eliminate करते हैं, तो इस से क्या होता है, sign change हो जाते हैं हमारे तो sign change होने की वज़े से 6x, 6x तो cut गया यहाँ पे 9y minus 4y equals to 5y and 6,000 minus 5,000 equals to 1,000 so y की value के आगई हमारी 200, similarly दुबारा से अब हमें y की value निकाल लिए, अब हमें x की निकाल लिए होगी तो उसके लिए हम वो वाली equations वापिस लेंगे, first वाली equation को 2 से multiply करेंगे, second को 3 से करेंगे वो क्या आ जाएंगी, 4x plus 6y equals to 4,000 and 9x plus 6y equals to 7,500 यहाँ पर 6y और 6y कट हो रहा है, यह आ गया minus 5x equals to minus 3,500, minus minus deduct हो जाएगा x equals to 3,500 upon 5, that is 700, so x की value equals to 700 and y की 200 so question तो यह नहीं था हमारा, question था हमारा कि हमें किसकी cost निकालनी है one table and five chair, तो अभी हमें table की पता चल गए और chair की, तो हम one table plus five chair की निकाल सकते है 700 plus five into 200, that is 700 plus thousand and 1700 total cost है हमारी I hope आपको वो दोनों question अच्छे से समझ आ गए, अब मैं आपको question करा रही हूं जो last year के question paper में आया था so let's start, in a given two digit number, the digit at tens place is thrice the digit at the units place by reversing the place of digits, the new number formed is 36 less than the given number what is the given number, I know यह थोड़ा confusing लग रहा है, बट यह question उतना मुश्किल नहीं है इसमें options दिये थे हमें 42, 62, 93, 26, इसका correct answer है 62, पड़ा हम देखते हैं हमने कुशी किया कैसे so पहले उन्होंने बोला है कि दो digit number है, जो tens वाला digit है वो तीन गुना जादा है once digit से तो one हम assume कर लेते हैं कि once digit जो है वो x है और हमारा जो tens है वो तीन गुना जादा है थ्राइस है तो वो 3x हो गया so tens digit जो है वो तीन गुना जादा है तो 10 into 3x plus once digit तो क्या हो गया हमारा 31x अब वो बोल रहे हैं अगर हम इसको reverse कर देंगे तो हम 3x के जगा x लिख देंगे और x के जगा 3x लिख देंगे तो हमारा क्या आ गया 13x अब वो बोल रहे हैं कि जो हमारा नया नंबर form हुआ है वो 36 less है given number से नया नंबर क्या है 13x 13x क्या है 36 कम है so 31x minus 36 अगर हम करेंगे तो 13x आ जाएगा अब हम इससे simplify करेंगे अगर हम इसको यहां पर ले आए 13x को यहां ले आए और 36 को यहां ले आए तो हमारी value क्या आ जाएगी 18x equals to 36 x की value 2 सो अब हम नया नंबर है वो है क्या सो हम क्या करेंगे number find करने के लिए यह जो हमारी equation है इसके अंदर हम x की value पूट कर देंगे जो क्या थी हमारी 2 जो हमने भी find कर थी तो हमारा answer के आगे 62 यह थोड़ा सा confusing question बट अगर आप ऐसे questions की practice करोगे तो आपको idea हो जाएगा so question solve करने के बाद I hope आपको idea हो गया है की equations कैसे solve करते हैं अब मैं आपको एक question दे रही हूँ और मैं चाहती हूँ कि आप इसका answer comment box में लिखें and देखते हैं कौन सही answer देता है the sum of two numbers is 48 मतलब अगर हम दो numbers को add करेंगे तो 48 है और उनका product मतलब उन दोनों को multiply करेंगे तो 432 है तो वो numbers क्या है so let's see who will tend the answers I hope आपको मेरी ये video helpful लगी हो अच्छी लगी हो अगर आपको अच्छी लगी है video then please subscribe to my channel क्यूकि मैं ऐसी videos अब डालती रहोंगी like this video and share it with your friends to help them thank you for watching